दोस्तों आज की कहानी है माँ मुझे दीदी का दिया कुछ नहीं चाहिए। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। हेलो माँ, ये क्या फिर से सिया ने माँ मैं जैसी हूँ वैसी रहने क्यों नहीं देते आप लोग? हर बार सिया ये सब जो करती मुझे अच्छा नहीं लगता। उसके ससुराल वालों को आपत्ति है क्या मेरे रहन सहन से या मेरे कपड़ों से? क्या सच में सिया को भी हम पर तरस आता? राशि माँ से बात करते हुए थोड़े रोष व्यक्त करते हुए बोली, बेटा ये क्या कर रही हो? अरे सिया तेरी ही बहन ने क्या हुआ जो उसने भेज दिया? वो जानती है तेरे हालत, वैसे तो उसने मेरे लिए भी वैसे ही कुछ भेजा, बता रही थी फोन पर। बेटा अपनी बहन को गलत समझना बंद कर, उसकी भावनाओं को समझा करना। वैसे कोई कुछ नहीं कहता उसके ससुराल पर। एक बात तो तू भी जानती है, अगर कोई कुछ कहेगा भी तो तेरी बहन तेरे खिलाफ कभी कुछ नहीं सुनेगी। कामना जी राशि को समझाते हुए बोली, माँ मैं क्यों सोचूं कौन क्या कहेगा, ये मेरी जिंदगी है, जो मेरी हालात है मैं उसमें संतुष्ट हूँ। क्या हुआ जो हम दोनों पति पत्नी कम कमाते पर नहीं करते फिजूल खर्ची। हमें नहीं पसंद सिया की तरह पैसे उड़ाने का, उसे हमारी वजह से शर्मिंदगी उठाने की जरूरत नहीं है। हम नहीं जाएंगे उसके घर, बात खत्म। राशि का मूड पूरा बिगड़ गया, उसने उसी वक्त फोन रख दिया। पता नहीं क्या सोचते हुए उसने वह कुरियर वाला बॉक्स उठाया और गुस्से में फेंकने ही जा रही थी कि दिल ने कहा देख तो ले एक बार। राशि मन को शांत कर डिब्बा खोलने लगी। अंदर एक पीले रंग का कुर्ता, शरारा और दुपट्टा था। साथ में उसके पति निकुंज के लिए भी कुर्ता पजामा सब बाहर निकालते कागज का टुकड़ा जमीन पर गिरा। उत्सुकतावश उठाकर वो देखने लगी। प्यारी राशि दी, पता है तुम मुझसे बहुत ज़्यादा नाराज रहती हो, हो जाओ मना लूंगी तुमको। ये कपड़े प्लीज़ हमारे गृह प्रवेश में तुम और जीजाजी पहन कर आना। पता है दीदी तुम्हें लगता है मैं ये सब दिखाने को तुम्हें भेजती हूँ, तुम्हारे मन में मेरे लिए कड़वाहट भरी हुई है, पर ये सब करने के पीछे की वजह भी तुम ही हो दी। याद है हम दोनों में साल भर का ही तो अंतर है। हम जब भी कपड़े पहनते थे एक जैसे, बचपन, जवानी, यहाँ तक कि मेरी शादी पर भी हमने लगभग मिलते जुलते कपड़े लिए। हमारी शादी का जोड़ा भी एक ही था, जैसे तुमने जो दो साल पहले पहना अपनी शादी में, मैंने भी लगभग वैसा ही लिया। तुम्हें याद है जब तुम्हारा वेदांत हुआ था तो मैं पूछी थी तुम कैसी साड़ी ले रही, तब मैंने भी वैसी पहनी थी। फिर जब मेरी दिया हुई मैं अपनी जैसी साड़ी तुम्हें भेजी, उस वक्त जब तुम पहनकर नहीं आई मुझे बहुत रोना आया था, समझ गई। तुम्हें बुरा लगा। जब माँ से मैंने कहा तो वो बोली तू तो जानती है राशि स्वाभिमानी है, उसे दूसरे करे नहीं पसंद आता, इसलिए इस बार तुम्हें इतना लंबा पत्र लिखकर भेज रही हूँ, प्लीज़ दी पहन कर आना, हाथ जोड़ती हूँ तुम्हारे। ये आदत भी तो तुम्हारी ही लगाई हुई ना, हम जब भी कहीं साथ रहे एक जैसे कपड़ों में रहे। तब से मैं ये सोच रखी थी हम जब भी साथ होंगे एक जैसे कपड़ों रहेंगे। क्या अपनी सिया की इतनी सी बात नहीं मानोगी? राशि की आंखों से झरझर आंसू बहने लगे। उसकी अपनी छोटी बहन को समझने में कैसे भूल कर गई, वो कैसे सोच ली सिया उससे ज़्यादा पैसे वाले घर में गई है तो ये सब दिखावा करती, सच्ची तो कह रही है वो। हम तो एक दूसरे के जन्मदिन पर भी एक जैसे कपड़े पहनते थे, सब हमें जुड़वा कहा करते थे। मैं ही तो कहती थी हम सगी बहनें हमेशा एक जैसे ही कपड़े पहनेंगे जब साथ होंगे, फिर मैं ही कैसे भूल गई। रोते रोते उसने सिया को फोन लगाया। हेलो सिया, मुझे माफ़ कर दे मेरी बहन, तुझे कितना गलत समझ रही थी। मुझे लगा तू अपने पैसे का रोब दिखाती, तेरे ससुराल वाले तुम्हें मुझे लेकर सुनाते, इसलिए तू हर बार अपने घर के फंक्शन पर मेरे लिए कपड़े भेज दिया करती है। ये बात तो मैं शादी के बाद भूल ही गई थी सिया, तू अभी तक याद रखे हुई थी। राशि बिना रुके दिल की बात कर रोने लगी। तुम रो क्यों रही हो दी, मुझे तो तुम्हारी बात कभी बुरी नहीं लगी। मैं समझ गई थी तुम्हारे मन में कुछ है इसलिए इस बार लिख कर भेज दी। पता इससे मिलता जुलता माँ पापा को भी भिजवाया है। सोच रही थी हम सब एक जैसा पहने, वो क्या है ना सासू माँ का मन था सब पीले कपड़े पहने तो उन्होंने साड़ी ली और मैं हम दोनों के लिए कुर्ता शरारा। तुम्हें अच्छी तो लगी ना? सिया ने पूछा। हाँ सिया, वैसे भी हमारी पसंद इस मामले में शुरू से मिलती है। हम जब भी कपड़े लेने जाते एक ही कपड़े पर साथ हाथ रखते तब। दुकानदार हंसकर पापा से कहते साहब आप एक बिटिया को भी लेकर आओ तो एक जैसा ही दो घर जाना। कहते हुए दोनों बहनें हंसने लगी। दीदी तुम समय से पहले पहुंच जाना, हम साथ में तैयार होकर बाहर निकलेंगे जुड़वा बहनों जैसी। तुम आओगी ना दी? सिया ने पूछा। जरूर आऊंगी सिया, और वो कपड़े ही पहनूंगी।
राशि ने कहा गृह प्रवेश में दोनों बहनों का पहले सा प्यार देख कामिनी जी बलियाँ लेते नहीं थक रही थी। मन ही मन कह रही थी, मेरी दोनों बेटियों को बस। अक्सर देखा गया है दो बहनों की शादी के बाद अगर ससुराल आर्थिक रूप से संपन्न ना हो तो मत मनभेद आ जाता। बात कुछ सही ना भी हो तो थोड़ी कमतर होगी। वह हर बात पर गहराई से सोचने लगती है। ऐसा नहीं है कि सब बहनें राशि और सिया जैसी सोच रखती हैं, पर ऐसा हो तो कितना अच्छा हो।